नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में। तो अब तक जो तीन टेस्ट हुए हैं वो बड़े ही शानदार टेस्ट हुए हैं। आप लोगों का स्कोर भी जो है पचपन से क्रॉस कर रहा है ना, पचपन से ज़्यादा, पचपन, छप्पन, सत्तावन क्वेश्चन। बढ़िया तैयारी है। देखिए मार्केट में यूट्यूब पर एक मतलब एक ऐसा यूँ कह सकता हूँ एक माहौल चल रहा है, पेपर स्तर बहुत कठिन आएगा, ये आएगा, वो आएगा। मैं फिर कह रहा हूँ आपसे, बिल्कुल पेपर स्तर इस बार हो सकता है थोड़ा कठिन आए, मैं शुरू से यही बात कर रहा हूँ। लेकिन कठिन पेपर की परिभाषा क्या होती है? कठिन पेपर की परिभाषा यही तो होती है कि ऑप्शन सिमिलर आते हैं। और आज के टेस्ट में आप यही देखोगे, क्योंकि आज का टेस्ट है उपसर्ग और प्रत्यय के बारे में, तो आप देखेंगे ऑप्शन इतने खतरनाक और सिमिलर होंगे कि कहीं ना कहीं यूं मान लीजिए मैंने उसे हल किया था पहले पीपीटी को, तो एक दो प्रश्न मेरे भी गलत हो गए। तो देखते हैं आज वही प्रश्न मैं आपको दूंगा, आपके गलत होते हैं या नहीं होते हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं और तब तक आप प्लीज ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें, एक बार स्टेटस जरूर लगाएं, उसके बाद क्लास में वापस आएं। ये आप लोगों के आप लोगों से मुझे उम्मीद है और मैं जानता हूं कि आप मेरी उम्मीद पे खरे उतरेंगे। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं गणेश भगवान का नाम लेकर। फर्स्ट, हाँ जी, तो पहला ही प्रश्न आपके सामने है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि निम्न में से किस शब्द में सु उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जब तक लास्ट में है तक नहीं पहुंचे प्रश्न को पूरा न माने। समझ गए बात को आप? तो यानी कहने का मतलब आप कि ये नहीं है ना, गच्चा खवा ही जाएगा डेढ़ सौ में से, तो आप थोड़ा विशेष ध्यान रखें। तो निम्न से किस शब्द में सु उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? तो ये देखिए, सुपात्र, सुडोल, सुधन अल्प, सुधन अल्प, ये हो गया। तो इसमें किसमें नहीं है? सूर सुरधन ईश सुरेश गुण संधि है। किस शब्द में प्रति उपसर्ग नहीं है? तो आप देखेंगे प्रार्थना, प्रतिवादी, ये है, ये है वो सबसे सरल प्रश्न जिसके कारण पेपर सरल माना जाता है। क्यों? ये प्रति, ये प्रति, ये प्रतिधन एक और इसमें प्र है, तो कोई भी व्यक्ति इसको सही कर देगा। लेकिन जब आगे मैं बताऊंगा कि इस टाइप के जब प्रश्न आएंगे तब बड़ी दिक्कत होगी, है ना। किस शब्द में सुपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उसमें पूछा था नहीं हुआ है, इसमें पूछा था हुआ है। तो अब देखिए सु प्लस अंदर नहीं हो सकता, क्योंकि उपसर्ग जो होता है वो नए शब्दों का निर्माण करता है, नए शब्दों का निर्माण करता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। उपसर्ग जो होता है वो नए शब्दों का निर्माण करता है। तो या और उपसर्ग के बाद में भी जो मूल शब्द होता है, मैंने जब टॉपिक करवाया था तब ये बात समझाई थी, चाहे उपसर्ग हो चाहे प्रत्यय हो। जैसे प्रत्यय का उदाहरण लेता हूं, जैसे शीतल शब्द है, तो इसका अगर टुकड़ा करेंगे तो हम ऐसे कभी नहीं कर सकते शीधल तल, नहीं, हम क्या करेंगे, शीत धन ल करेंगे। रीजन क्या है कि जो प्रत्यय युक्त शब्द होता है उसका मूल शब्द से अर्थ मैच करना आवश्यक है। शीत और शीतल ये मैच करता है, लेकिन शीत और शी और तल ये बिल्कुल भी मैच नहीं करता है। तो मूल शब्द का उपसर्ग या प्रत्यय युक्त शब्द से अर्थ मैच करना आवश्यक है। ठीक है, तो ये कहता है कि किस शब्द में सु उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। तो देखिए सु प्लस अंदर नहीं होता, सु प्लस ख नहीं होता, सु प्लस पता नहीं होता, ये क्या हो जाएगा, सुधन अच्छ। तो इसका मतलब सी ऑप्शन इसमें राइट है। हाँ, कल मैं थोड़ा स्पीड से चला था तो बहुत लोगों ने तारीफ की थी कि सर हाँ आप इतने समय के अंदर आप ऑब्जेक्टिव करवाएं ताकि हमारा समय भी बच जाए और हमें एक टॉपिक क्लियर हो जाए। साठ क्वेश्चन है, बड़े शानदार क्वेश्चन है। चलिए, किस शब्द में अनु उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? अनु का अर्थ होता है पीछे। तो देखते हैं क्या अनुपयोगी है, क्या अनुत्तरदायी है, अनुपजाऊ है, अनुसार है। तो फटाफट आंसर बताएं, इसका राइट आंसर क्या होगा? अनुपयोगी, अनुपजाऊ, अनुत्तरदायी। आज की क्लास जो है ये मैं लाइव देने का प्रयास करूंगा, देखते हैं कितने लाइव चलते हैं। किस शब्द में अनुपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो इसका होगा अन धन उपयोगी, अन धन उत्तरदायी, अन धन उपजाऊ, अन धन उसार, नहीं अनुधन सार। तो राइट आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन राइट होगा। उसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच, कु उपसर्ग नहीं है, कुफल, तो कुफल हो सकता है, ठीक है, कुमार्ग हो सकता है, कुरूप हो सकता है, कुसुम, कु और सुम हो सकता है क्या? नहीं, कुसुम फूल के लिए आया है। राइट आंसर होगा डी। किस शब्द में प्र उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? तो प्रधन अधिधन आधन पक है ना, इतना तोड़ेंगे कैसे? प्रधन वाह, प्रधन सिद्धि, प्रधन था। तो क्या प्रधन था होगा या नहीं होगा? प्रधन सिद्धि, तो बिल्कुल इसमें राइट आंसर क्या होगा? डी होगा। अगर कोई गलत बाई चांस किसी का, जैसे कल के प्रश्न में भी बताया कि सर आपने पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर गलत बताया था, जबकि वो गलत नहीं था, वो एकदम सही आंसर बताया गया था मेरे द्वारा। फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करें, कोई दिक्कत नहीं है कि नहीं सर की इंसल्ट हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। अगर गलत होगा तो मैं वापस देखूंगा कि कहीं मैंने आंसर गलत नहीं बता दिया हो, मैं उसका आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ, यानी एक ऐसा शब्द है जिसमें उपसर्ग नहीं आया है। देखते हैं, आंसर दीजिए आप फटाफट। अतिधन अधिक, निस्धन प्रधन योजन, यहाँ पे सुरधन ईश और यहाँ अभिधन अर्थी। तो आप जानते हैं कि इसमें उपसर्ग नहीं आया। किस शब्द में उद उपसर्ग नहीं है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, यह है वो कठिन प्रश्न।
उतधन लेख, उतधन यान, उतधन घाटन उदार में नहीं होगा। अब कोई इसका अगर गलती से उत धन आर करे या मान लो उद धन आर करे तो बिल्कुल नहीं होगा। ठीक है, तो आठ क्वेश्चन हो चुके हैं। आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ कहता है किस शब्द में कु उपसर्ग का सही प्रयोग नहीं हुआ। कु उपसर्ग का सही प्रयोग नहीं हुआ है। क्या पूछ रहा है? नहीं हुआ है। कुधन पुत्र, कुधन सल, ओ my God, कुधन मति, कुधन लक्षण। तो कुधन लक्षण, कुधन मति, कुधन पुत्र होता है, कुधन सल नहीं होगा। किस शब्द में बे उपसर्ग का सही प्रयोग नहीं हुआ है? ये देखो बार बार मैंने नहीं के डाले हैं प्रश्न। रीजन बहुत बढ़िया प्रश्न है और कंफ्यूज। बेधन ईमान, बेधन वजह, बेधन फिजूल, बेधन वफा, ओ my God, ये तो सारे के सारे बे उपसर्ग लगे हुए हैं। लेकिन प्रश्न क्या कह रहा है? सही प्रयोग नहीं हुआ है, यानी बेफिजूल क्या होता है? फिजूल होता है। बेफिजूल का मतलब तो एकदम सही खर्च हो रहा है, तो ये गलत आंसर है बी, बेफिजूल, इसमें गलत उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निष्फल शब्द में प्रयुक्त सभी सही उपसर्ग वाले विकल्प का चयन करें। तो निस, निस, हाँ निस होगा। क्यों? आप याद रखें, देखिए चाहे निष्पाप में षटकोण हो, चाहे निश्चय में ससंकर हो, चाहे निस्तेज में ससड़क हो, तीनों में ही उपसर्ग हमेशा निस्सड़क ही रहेगा। स षटकोण आए, ससंकर आए या स सड़क, षटकोण, संकर या सड़क कुछ भी आए, उपसर्ग हमेशा निस ही रहता है। सेम यही नियम यहां काम करेगा। दुष्प्रचार शब्द में प्रयुक्त सही उपसर्ग वाले विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए दुष्ट नहीं होता, दुष्ट नहीं होता, आंख बंद करके आप कर सकते हैं, दुष्ट होगा। आगे चलते हैं, हाँ आगे चलते हैं। इसमें आप देखेंगे अनुचित, अनुचित शब्द में प्रयुक्त सही उपसर्ग वाले विकल्प का चयन करें। तो ये भी अपने आप में बहुत ही अच्छा प्रश्न है। इस प्रश्न का भी आप सही अगर उत्तर देंगे तो निश्चित रूप से आपको लगेगा कि बहुत जबरदस्त प्रश्न है। अनुचित शब्द में प्रयुक्त सही उपसर्ग वाले विकल्प, तो इसका क्या हो जाएगा? आप सब जानते हैं अन धन उचित हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अन धन उचित। इसका मतलब अन कहाँ है? अन जो है वो बी ऑप्शन में जो है अन उपसर्ग है। आप नेक्स्ट प्रश्न देखें, पुनर्जन्म, पुनर्जन्म शब्द में प्रयुक्त सही उपसर्ग वाले विकल्प का चयन कीजिए। तो पुनर्, पुनर्, पुनः, पुनस क्या होगा? ये बड़ा अच्छा प्रश्न है। इसमें कहीं ना कहीं पुनर् और पुनस दोनों में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन कंफ्यूज होना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहां होगा पुनर्धन जन्म। अब देखो ये एक ऑप्शन यहां ये गलत दे दिया, अगर सपोज that ये ऑप्शन होता तो कंफ्यूजन बनता, लेकिन तब भी मत करना, संधि करो तब तो पुनः विसर्ग लगाना, और जब उपसर्ग प्रत्ययों में आ जाओ, उपसर्गों में आ जाओ तब र या स को मान्यता देना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। प्रागैतिहासिक शब्द में प्रयुक्त सही उपसर्ग वाले विकल्प का चयन कीजिए। तो हम सब जानते हैं प्रा क होगा, ग होगा, ग होगा, बहुत अच्छे ऑप्शन है। ये है होते हैं कठिन प्रश्न, कंफ्यूज करने वाले, जो सोचते हैं कि हम सात दिन में पढ़ के REET क्लियर कर लेंगे, उनके लिए ये प्रश्न बड़े क्लिष्ट हो सकते हैं। तो आप सब जानते हैं कि प्राक धन ऐतिहासिक, हम यहाँ पे इसी प्रकार से करेंगे, उस हिसाब से नहीं चलेंगे, प्राक धन इतिहास धन एक ऐसा नहीं चलेंगे। तो क जो है वो किसमें बदल रहा है, ग में, तो क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। निम्न में से उपसर्ग रहित, देखो ये मैं फिर कह रहा हूं, आप ऐसे प्रश्नों को ढंग से पढ़ना, कोई पूछ रहा है उपसर्ग रहित, उपसर्ग सहित, उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है हुआ है, इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं, निम्न शब्दों में उपसर्ग रहित शब्द वाले विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए उतधन चारण, रोधन जाना, उतधन हार, उपधन योग। मैंने गलत बताया है, कौन सा बताया? राइट आंसर क्या होगा? उपसर्ग रहित शब्द। रोजाना में कोई उपसर्ग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब तक उम्मीद करता हूं आपके एक भी गलत नहीं होगा उस सोलह क्वेश्चन में से। निम्न शब्दों में से उपसर्ग रहित शब्द वाले विकल्प का चयन कीजिए। बहुत बढ़िया। अनुकूल, अवमूल्यन, लेखक, दुर्घटना, कौन सा होगा? फटाफट बताइए। स्पीड से चलाएंगे क्लास ताकि समय की बचत हो और ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट इस क्लास को देख सके। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी मुझे चीज याद आ गई जो मुझे फर्स्ट में बतानी चाहिए थी। आज REET का एक मॉडल पेपर लिया गया था, बहुत ही जबरदस्त पेपर था। आपने देखा हो नहीं देखा हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिन्होंने भी हिंदी पॉइंट पर चाहे सात रुपए की टेस्ट सीरीज, चाहे इक्कीस रुपए की, चाहे इक्यावन रुपए की, चाहे पैंतीस सौ को एक्स वाई जेड कोई भी कोर्स ले रखा था, मैंने सब में वो पेपर और O M R sheet upload की है। आप उसका प्रिंट निकालें, पेपर देवें, आंसर की रात को अपलोड कर दी जाएगी और आप उस आंसर की से मिलान करें। एक बार मिलान करना जरूरी है ताकि थोड़ा पता रहे कि हाँ हम थोड़ा हमें कौन सी चीज देखने की आवश्यकता है। ठीक है, तो बहुत बढ़िया पेपर था। टेलीग्राम लिंक जो है, टेलीग्राम लिंक NDC classes, उसके अंदर हिंदी पॉइंट आप डाउनलोड कीजिए, सीधा डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है और वहां से परचेज करें। और ज़्यादा रुपए नहीं है, दो चार पाँच रुपए कोई ज़्यादा नहीं होते हैं, और एक बढ़िया पेपर मिल रहा है, उसको मूल्यांकन जरूर करें। और सबसे बड़ी बात है उसके अंदर सामाजिक के, हिंदी के, संस्कृत के साथ साथ टेस्ट हैं। अब तक आपने ले लिए होंगे, नहीं लिए हैं तो वो भी इक्कीस रुपए वाली वो टेस्ट सीरीज जरूर लें, फायदा होगा, क्योंकि वो सारे क्वेश्चंस जो है ना हमने नवी से जो छठी से बारहवीं किताबें वहां से बनाए हुए हैं, और मैं बाद में आपको बता भी दूंगा कि देखो किताबों से ही सारे प्रश्न आए हैं। फिर आप कहते हो कि सर हमारे पेपर खराब हो गया, तो आप कम से कम सही समय का फायदा उठाएं। अब कोर्स पढ़ने का समय नहीं है, आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो ऑब्जेक्टिव हल करें। उसमें कुछ एक टॉपिक जो आपके REET में नहीं है वो भी है बैंक वाले, उनको छोड़ दें, इग्नोर कर दें, बाकी सारे अटेंड जरूर करना। तो इसका राइट आंसर होगा लेखक। क्यों? क्योंकि अनु उपसर्ग, अउपसर्ग और दुरुपसर्ग, यहाँ लेखक में अक प्रत्यय है। निम्न शब्दों में उपसर्ग रहित शब्द वाले विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए अपधन व्यय, सुधन कृत, पुरधन पुहधन, तो यहाँ पे गुरुधन अ होगा गौरव, तो इसका राइट आंसर होगा अठारह में सी। उन्नीस में निम्न शब्दों में से उपसर्ग रहित, बार बार एक ही प्रश्न है, उपसर्ग रहित शब्द विकल्प का चयन कीजिए। तो निहधन क्या हो जाएगा? निहधन नहीं, हम उपसर्ग पढ़ रहे हैं, तो निर सॉरी ये कौन सा आ गया, हम्म तो क्या हो जाएगा? निस धन चय, ये क्या हो जाएगा? निस धन पाप, ये क्या हो जाएगा? निह धन या हाँ निह धन रोग, ठीक है, ये क्या हो जाएगा? निह धन मित। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। क्या यहां नी होगा? नहीं होगा, सीधा नी होगा, नी प्लस रोग, और फिर जब मिलती है तो नी दीर्घ हो जाती है। तो यहां पे हम क्या करेंगे? निमित्त करेंगे। निम्न शब्दों में से उपसर्ग रहित शब्द वाले विकल्प का चयन कीजिए। खुश धन बू, ये कह रहा है उपसर्ग रहित, जिसमें उपसर्ग नहीं है। सर पंच, सर उपसर्ग है। कम जोर, कम उपसर्ग है। सर सर्व धन ज्ञ, बहुत। अब देखिए खुश धन बू और सर्वधन ज्ञ, लेकिन यहां पे देखिए सर्वधन ज्ञ है, सर्वधन ज्ञ है, कम धन जोर, ये कह रहा है उपसर्ग रहित शब्द। अब देखिए खुश उपसर्ग होता है कि नहीं होता है? होता है बिल्कुल, खुशहाल, खुशबू, खुश मिजाज, है ना। सरपंच में सर उपसर्ग होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है। कमजोर में कम उपसर्ग होता है, कमजोर, कम सिन, इस प्रकार से शब्द आते हैं। लेकिन सर्व कौन सा उपसर्ग होता है? सबको जानने वाला, सर्वज्ञ। तो राइट आंसर क्या होगा? डी होगा। ये है अच्छा प्रश्न, ये है कठिन पेपर की निशानी। ऐसे पेपर आते हैं जो कंफ्यूज कर सकते हैं, ये कठिन पेपर कहा जाएगा। आगे देखेंगे किस शब्द में परा उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। तो आप देखेंगे पराधन जय, पराधन काष्ठा, पराधन दीन, पराधन क्रम। ओ my God, ये तो कठिन प्रश्न है। नहीं, बड़ा सरल प्रश्न है, आंसर आपके सामने है, पहचानने का प्रयास करें किस शब्द में परा उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। तो आप देखेंगे कि यहां जय मूल शब्द है, यहां काष्ठा मूल शब्द है, यहां क्रम मूल शब्द है, धीन मूल शब्द नहीं है। रीजन पर धन अधीन होगा, पराधीन। ठीक है, किस शब्द में अध उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो देखेंगे अधय पतन, अधमरा, अधय धन गति, अर्ध धन, तो साफ साफ दिखाई दे रहा है अधधन मरा। किस शब्द में अधि उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? अधिकार, अध्यादेश, अध्याय, उपयुक्त सभी। और बहुत जबरदस्त प्रश्न है ये, कईयों के दिमाग में आता है कार प्रत्यय होगा, नहीं, मैंने उपसर्ग की क्लास बहुत जबरदस्त क्लास ली थी। मेरी आज तक की उपसर्ग की क्लासेस में से सबसे बढ़िया क्लास इस बार जो मैंने REET के लिए ली थी वो सबसे बढ़िया क्लास है उपसर्ग की। तो अधिधन कार, अधिधन आय, अधिधन आदेश, तो आप देखेंगे इसके अंदर उपयुक्त सभी होगा, तीनों के तीनों में उपसर्ग है। इसमें अधिधन कार है, अधिधन आदेश है, अधिधन आय है। निम्नलिखित शब्दों में वह चुनिए जिसमें किसी उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। तो अधन पार, अधन खाद्य, अधन नार, अधन काल, कौन सा होगा भाई? फटाफट बताओ देखें, वन टू थ्री। इसका आप जो राइट आंसर है वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो इसमें अनार होगा, कौन सा होगा? अनार होगा। निम्नलिखित शब्दों में वह चुनिए जिसमें किसी उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। प्रतिमा, प्रत्यक्ष, प्रकट, प्रतिमा। बहुत बढ़िया प्रश्न है ये। पच्चीस नंबर क्वेश्चन वही है जो मैं हमेशा देता हूं, लेकिन आज इस पे चर्चा हम यहीं कर लेंगे। देखिए, प्रधन कट, प्रतिधन अक्षी, प्रतिधन मां, प्रतिधन भा आभा होता है, प्रतिभा है ना। तो क्या प्रतिमा होगा इसका आंसर या नहीं होगा? आज आपको यही बताना है कि प्रतिमा आंसर सही है या फिर नहीं सही है। बस आप इतना ही आंसर दीजिए। ये सबसे टफ प्रश्न है आज के पेपर का। एक और आएगा आगे। ये सबसे टफ प्रश्न है आज के पेपर का और मुझे बहुत बढ़िया लगा कि ऐसे प्रश्न जो होते हैं ना वो निश्चित रूप से कंफ्यूज कर सकते हैं, चाहे आप कितने ही पढ़े हुए हो, आपके शब्द ही पढ़े हुए हैं वो अलग बात है, बाकी ऐसे प्रश्न टफ होते हैं। निम्नलिखित वैसे वह शब्द चुनिए जिसमें किसी उपसर्ग का प्रयोग हुआ है आ, हुआ है। तो देखिए, अनल, अन्यत्र, अनिल, अनय। बहुत बढ़िया प्रश्न है। मैं कहता हूं ऐसे प्रश्नों की अगर कोई तैयारी करवाता है ना तो निश्चित रूप से बहुत बढ़िया तैयारी होती है। तो आप खुद बताएं इसका राइट आंसर जो है वो क्या होगा? अनय वगैरह वगैरह क्या होगा? अनल, अन्यत्र। देखिए अनल में आप नल अगर अलग कर देते हो, सपोज that आप अ और नल कर देते हो तो बिल्कुल गलत हो जाता है। रीजन, नल का इस शब्द से क्या लेना देना है, अनल का नल से क्या लेना देना, कोई लेना देना नहीं है। अगर आप इसको करते हो गुण संधि के हिसाब से तो अनिधन अत्र, तो आप खुद सोचिए अत्र का अन्यत्र से क्या लेना देना, और अनि कौन सा उपसर्ग होता है? अनिल, तो अ का नील से क्या लेना देना, अनिल का नील से क्या लेना देना, अ और नए, राइट आंसर होगा डी। बहुत अच्छा ऑप्शन है। मैंने आपको जो तरीका बताया है आप इसे अप्लाई कीजिएगा, आपका प्रश्न गलत नहीं होगा कि आप मूल शब्द का प्रत्यय या उपसर्ग युक्त शब्द से अर्थ मैच करके देखें। अगर मैच कर रहा है अर्थ, इसका मतलब टुकड़ा सही किया है, नहीं कर रहा टुकड़ा गलत है। बस इतना सा आप जरूर देखें।
निम्नलिखित में से वह शब्द चुनिए जिसमें किसी उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। फटाफट आंसर दीजिए। सारांश, अन्यत्र, सामान और साकार, जिसमें किसी उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, बताएं देखें। तो चलिए टुकड़े करते हैं। देखिए इसमें क्या होगा, सार प्लस अंश होगा। ये तो कह रहा है उपसर्ग, किसी उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, ये वही अन्यत्र है ना। अब या तो इसको यूं करो अन्न धन यत्र, लेकिन संधि से टूटता है नहीं, धन अत्र टूटता है। साधन मान होता नहीं है, नहीं होता है। साकार, इसका मतलब सधन आकार, तो ये स उपसर्ग होता है। राइट आंसर होगा डी। किस विकल्प में परा उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? वैसा ही आ गया, पराधन जय, पराधन भव, पराधन क्रम, पराधन अग थोड़ी होगा या ग थोड़ी होगा, तो क्या होगा, पराग। किस विकल्प में कु उपसर्ग नहीं है? कुमार, तो हमें लगेगा कुमार, लेकिन मार का कुमार से क्या लेना देना है? देख देखिए कुपूत होता है क्या, कपूत होता है, कुपूत हो सकता है क्या, कुमार्ग हो सकता है क्या, कुकर्म हो सकता है। अब कुल मिला के पूछ रहा है कु उपसर्ग नहीं है, तो इसमें तो साफ साफ पड़ा है, इसमें भी साफ साफ पड़ा है। अब कुमार और कपूत में, कुपूत में रह गया अंतर, तो आप बताएं किसमें क्या है। तो आप देखेंगे कि कुपूत, कु का मतलब बुरा, और हम कपूत लिखते हैं तब भी बुरा ही अर्थ होता है, तो ये सॉरी, इसका राइट आंसर होगा ए, कुमार होगा। कुमार में कु उपसर्ग नहीं है, कुमार में कु उपसर्ग नहीं है, क्यों कुमार से कौमार्य बनता है, इसका मतलब कि यहां पर यह मूल शब्द ही है। किस विकल्प में स्व उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? देखिए अभी देखते हैं क्या सही है क्या। स्व, तो यहां पे क्या होगा, सु होगा क्या, सुधन अजन बिल्कुल नहीं होता, तो ये होगा स्वधन जन, इसमें तो है। ये देखते हैं स्वधन धर्म, इसमें भी है। स्वधन अर्थ, स्वार्थ होता है। सुधन आगत, तो राइट आंसर कौन सा होगा, क्वेश्चन नंबर तीस। आगे आए, इच्छुक उक्त शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय का निम्न विकल्पों में से सही विकल्पों का चयन करें। इच्छा, उक, इच्छु, अक। पर प्रत्यय का निम्न विकल्प, प्रत्यय कौन सा है? इच्छुक में उक प्रत्यय है। आदित्य उक्त शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय का निम्न विकल्पों में से चयन कीजिए। फटाफट बताइए, य, इत्य, अत्य। आप ये कभी नहीं बताओगे, ये कभी नहीं बताओगे, ये बताओगे इसका मतलब आप REET के लायक भी नहीं हो। लेकिन अ और य में से आपका कंफ्यूज होना स्वाभाविक है, तो आप कोशिश करें कि अ और य में से जो भी सही आंसर है वो देखें कि अ और य में से सही आंसर क्या होगा, है ना।
हाँ, अ और य में से सही आंसर क्या होगा? तो अदिति धन अ आदित्य, तो क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आगे चलते हैं। आग्नेय शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय का निम्न विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कीजिए। य, अ, ए, ने। अग्निधन ए या अग्निधन य या अग्निधन अ क्या होगा? राइट आंसर बताइए, फटाफट बताइए, जल्दबाजी नहीं करेंगे, लेकिन प्रश्न पढ़ने के तुरंत बाद हम उत्तर की खोज में निकल पड़ेंगे। राइट आंसर होगा ए। ये आज की टेस्ट सीरीज का बहुत बढ़िया प्रश्न है। बुद्धिमान उक्त शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय का निम्न विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कीजिए, है ना। ये है सरल प्रश्न, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, ये एकदम सरल प्रश्न है, कभी गलत नहीं होना चाहिए। अभी आएगा कठिन प्रश्न, तो अभी आएगा। मनोहर उक्त पर उक्त शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय का निम्न विकल्पों में से सही विकल्प चयन कीजिए। मनः धन हर क्या होता है? मनः धन हर। निम्न में से कृदंत प्रत्यय कौन सा है? कृदंत प्रत्यय लुहार है, तेली है, मालदार है। ये देखो, ये बहुत ये इंपॉर्टेंट है, यही है वो कठिन पेपर जिसे बोला जाता है, यही वो कठिन पेपर है जो आपके सही होना अनिवार्य है। अगर ये पेपर आपके अगर सही नहीं होता, ये प्रश्न अगर आपके सही नहीं होता है, तो निश्चित रूप से आपकी तैयारी में कहीं ना कहीं कोई छोटी मोटी कमी जरूर है। ये क्या पूछ रहा है? कृदंत प्रत्यय। देखिए यहां मूल शब्द क्या होगा? लोहा, ठीक है, लोहा। यहां होगा तेल, ठीक है, यहां होगा माल, यहां लेखक। तो ये किसमें बना? लिख में, या लिख में अक पर प्रत्यय जुड़ने से लेखक बना, यानी लिखना, लिखना में ना हटाए पीछे लिख बजा। राइट आंसर होगा डी। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो मेरी यूट्यूब पे जो क्लासेस हैं प्रत्यय उपसर्ग वाली वो देख लें। ये टेस्ट क्या बता रहे हैं आपको? ये टेस्ट ये बता रहे हैं आपको कौन सा टॉपिक में प्रश्न ज्यादा गलत हो रहे हैं। जिसके ज्यादा गलत हो रहे हैं वो क्लास देख लो फटाफट, है ना, स्पीड से करके क्लास देख लो, काफी कुछ क्लियर हो जाएगा। अब पढ़ोगे ही नहीं तो वो आपकी खुद की गलती है। हाँ जी, किस शब्द में तद्धित प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? घबराहट, गुणवान, लड़ाई वाचक। फटाफट बताइए देखें कौन से, किसमें तद्धित प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, बताइए देखें कौन सा होगा। जिंदा दिल बनिए और एक्टिव रहिए, सक्रिय रहिए, और दिमाग में एक चीज रहनी चाहिए कि हाँ मुझे सिलेक्शन निकाल के रहना है, बस। राइट आंसर अपने आप खुद अपनी ओर बुला लेगा। आप देखिए अलग कीजिए, घबराना में आहट, ठीक है, लड़ना में वाचक यानी बोलने वाले में, लेकिन यहां गुण के साथ जुड़ा तद्धित प्रत्यय का प्रयोग गुणवान है, क्योंकि तद्धित वो होता है जो क्रिया को छोड़कर लगता है, है ना। उन्नतावाचक प्रत्यय का उदाहरण क्या? उन्नतावाचक मतलब क्या होता है? उन्नतावाचक मतलब ये होता है जो निम्न सूचक शब्द बनाता है, है ना। तो इसमें देवी रामायण दानव पत्रिका में से निम्न सूचक शब्द है क्या, बताइए उन्नतावाचक में कौन सा होगा? तो आप देखेंगे उन्नतावाचक प्रत्यय का उदाहरण है पत्रिका।
पत्रिका, पत्र, पत्रिका, निम्न सूचक शब्द का निर्माण किया गया है। आगे देखिए, किस शब्द में अपत्य, अपत्य यानी संतानवाचक, संतानवाचक तद्धित प्रत्ययों का। अब बहुत से स्टूडेंट्स को तो ये नहीं पता होता अपत्यवाचक कहते हैं किसे, उन्नतावाचक कहते हैं किसे, क्यों? उन्होंने बेसिक बेसिक पढ़ने का प्रयास किया, सिंपल है, REET निकाल लेंगे। मैं अभी, मेरे बहुत अजीज मित्र हैं, वो भी REET का एग्जाम दे रहे हैं, मैंने उनसे यही कहा, मैंने कहा देखिए इतना कहते हैं कि दुश्मन को कभी भी कमजोर नहीं समझना चाहिए। उसी तरह से ये युद्ध है एक, और युद्ध में REET जो है आपका कहीं ना कहीं शत्रु है जिसे मित्र बनाना है। REET के एग्जाम को इतना सरल ना समझा जाए। मैं डरा नहीं रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि कम से कम चार ऑप्शन देखें। अगर आपके पढ़ा हुआ है, अगर आपके पढ़ा हुआ है तो फिर आप चार ऑप्शन देखिए, प्रश्न को ढंग से पढ़िए, उत्तर खुद ब खुद बाहर निकल के आएगा। लेकिन अगर पढ़ा हुआ ही नहीं है तो फिर आप चाहे ऑब्जेक्टिव से कुछ भी करना चाहें तो ठीक है, आपकी किस्मत अच्छी है तो आप निकल जाओ। तो पढ़ा हुआ है ना, तो अब समय है ऑब्जेक्टिव निकालने का, ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्टिव हल कीजिए, ठीक है। हाँ जी, तो इसमें देखिए जानकी होगा, जनक की पुत्री संतानवाचक, इसका मतलब ही क्या होता है, संतानवाचक। तो संतानवाचक में जनक की पुत्री जानकी है तो ये जानकी होगा। निम्न में से स्त्रीबोधक प्रत्यय नहीं माना जा सकता है, स्त्रीबोधक प्रत्यय नहीं माना जा सकता है। हाँ देखिए, आइन आनी का उक, उक नहीं है स्त्रीबोधक प्रत्यय, ठीक है। हाँ जी, किस शब्द में यह प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? गंगा में ए जुड़ा है, अग्नि में ए जुड़ा है, कुंती में ए जुड़ा है, ईश्वर में यह जुड़ा है, ऐश्वर्य होगा। किस शब्द में अप्रत्यय का प्रयोग हुआ है? पंक धन इल, दिति धन अ या नहीं है, वसुधा धन अ है, या कवि धन आ, मतलब यहां पे ये बहुत अच्छा है। ये प्रश्न थोड़ा डाउटफुल लग रहा है मुझे, किस शब्द में अप्रत्यय का प्रयोग हुआ है? वासुदेव में बिल्कुल है, वासुदेव में बिल्कुल अप्रत्यय ही है, बिल्कुल सही एकदम, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। निम्न में से किस शब्द में कृत प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? ये प्रश्न अगर आप सही करते हो तो मैं गारंटेड बोल रहा हूं आपका सिलेक्शन REET में कोई नहीं रोक सकता। चलिए, ये प्रश्न आज आपके सिलेक्शन का आधार बना दिया मैंने, बताइए देखें।
फटाफट इसका कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर दे। पंद्रह सौ दो हज़ार स्टूडेंट आप मैसेज दे, वीडियो देखते हो, कम से कम आंसर दीजिए, तो इतना आलस मत कीजिए। आज पाँच सौ प्लस लाइक्स आने चाहिए। आज की क्लास सबसे अच्छी, मैं डेली जो टेस्ट सीरीज ला रहा हूं उसमें बेहतरीन क्वेश्चंस लेकर आ रहा हूं। ठीक है, आपके कुछ पढ़े हुए हैं, कुछ पिछले प्रश्न पेपरों के अच्छे प्रश्नों का समावेश है। बहुत स्टूडेंट हैं वो तो फीडबैक देते हैं, देखो फीडबैक देना भी चाहिए, अगर कोई अच्छा कर रहा है तो उसे फीडबैक दोगे तो और वो बेस्ट करेगा। चलिए, तो इसका राइट आंसर देखिए, सुंदरता, छुटपन, पनिहारा, सजावट। इसका राइट आंसर होगा, देखिए ये सुंदर में ता जुड़ा है, ये छोटा में, यानी यहाँ शब्द क्या है, सुंदर है। यहाँ क्या है, ये सॉरी ये घुटपन नहीं है, ये छुटपन है, ठीक है, छोटा है। और यहाँ है पानी, और यहाँ है सजना या सजाना। समझ गए होंगे, राइट आंसर डी होगा, क्योंकि यहाँ पर संज्ञाएं हैं, यहाँ पर संज्ञाएं नहीं, ये धातु से बना है, ये पूछ रहा है कृत प्रत्यय। किस शब्द में आर प्रत्यय नहीं है? लुहार, चमार, सुनार, दीवार। तो देखिए लोहा धन आर है ना, चाम धन आर, सोना धन आर, दीवार में कोई आर प्रत्यय नहीं है। आगे चलें, किस शब्द में ए प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? आंजनेय, गार्हस्थ्य, शौर्य, कात्यायन। साफ साफ दिखाई दे रहा है, अंजनी धन ए आंजनेय। किस शब्द में प्रत्यय का सही प्रयोग नहीं हुआ है? चलो आपको एक मौका और दिया। ये प्रश्न भी एक ऐसा प्रश्न है जिसे अगर आप हल कर दो तो यकीनन आपका सिलेक्शन सुनिश्चित है। इस प्रश्न पे मैंने तीन मिनट खराब किए थे। क्यों? कई बार हम ज्यादा सोच लेते हैं। ये प्रश्न है, इस पर मैंने तीन मिनट खराब किए थे। फिर जो अपने REET की टेस्ट चल रही थी ऑफलाइन, वहां से जब मेरे फेवरेट स्टूडेंट्स में से एक जो है वो टेस्ट ओ एम आर सीट जमा करवाने आए, तब मैंने उनके साथ डिस्कस किया। मैंने कहा यार बता, इसमें मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ। सोचिए क्यों? क्योंकि बड़े से बड़ा विद्वान भी कंफ्यूज हो सकता है, किसी की बपोती नहीं है ये। ये जो कंपटीशन है, ये जो ज्ञान है, किसी की बपोती नहीं है। किसी भी जाति, किसी भी धर्म, कैसा भी व्यक्ति क्यों, अगर वो लगातार नियमित रूप से अध्ययन कर रहा है तो वही सच्चा विद्वान है। बाकी हम चाहे कितना ही अहंकार में कहें नहीं नहीं मैं फलाना ग्रेड है, ये ग्रेड है, कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, लगातार पढ़ना पड़ता है। किस शब्द में प्रत्यय का सही प्रयोग नहीं हुआ है? तो देखिए बुद्धि धनमान, गुण धनवान, शक्ति धनवान, हनु धनमान। बताइए, देखिए राइट आंसर क्या होगा, फटाफट आंसर दीजिए। देखिए राइट आंसर हमने किया हनुमान। अब आपको यह बताना है, क्या आप चारों ऑप्शन पे डिस्कस कीजिए, क्या हमारा सही है या गलत है, आपको ये डिसाइड करना होगा। इसी बहाने आप प्रैक्टिस करोगे। बहुत बढ़िया प्रश्न लाया हूं आज। किस शब्द में नी प्रत्यय का सही प्रयोग नहीं हुआ? ऊंटनी, बामनी, चांदनी, शेरनी। शेरधन्नी, ऊंटधन्नी, चांदधन्नी, लेकिन बामनी नहीं होता। किस शब्द में एक प्रत्यय का सही प्रयोग नहीं हुआ है? इतिहास धनिक, वर्ष धनिक, उद्योग धनिक, वर्ण धनिक नहीं है। हमें जा, हम जानते हैं कि एक प्रत्यय लगने से अ जो होता है वो आ में बदल जाता है। अ किस में बदल जाता है? आ में बदल जाता है।
आगे चले, किस शब्द में ता प्रत्यय का भाववाचक अर्थ में प्रयोग नहीं हुआ है? ता प्रत्यय का भाववाचक अर्थ में प्रयोग नहीं हुआ है। तो देखिए माँ से ममता, महत्ता, सत्ता, ये सब भाव है, लेकिन जनता में भाव नहीं है। क्या है? जनता में समूहवाचक संज्ञा है, ठीक है, तो ये भाव नहीं है। किस शब्द के सभी शब्द कर्तृत्व बोधक, ये संस्कृत का प्रश्न आ गया भाई, ये मेरे जानकारी से बाहर है, आप लोग बता दीजिए। चलिए, ये पचासवां प्रश्न मुझे तो नहीं आता, मैं क्लियर बोलता हूं। ये मातृ पितृ दात्री मातृ भातृ कवित्री सवस्त्री श्रोत्री, ठीक है, ये मुझे नहीं आता। पचासवां नंबर क्वेश्चन मुझे नहीं आता है, आपको आता है तो आप देख लीजिए इसके आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर। चलो आप बता भी दो इसी बहाने, ताकि कई स्टूडेंट्स के लिए ये प्रश्न हो। अगर प्रश्न गलत लग रहा है तो भी बताइए ये कैसे टाइप हो गया। चलिए, प्रत्ययों के प्रयोग से, बहुत बढ़िया प्रश्न आ गया फिर से एक बार आपके सामने। प्रत्ययों के प्रयोग से नए शब्दों का निर्माण होता है, शब्दों का नया रूप मिलता है, शब्दों का अर्थ परिवर्तित नहीं होता है, शब्दों की सज्जा में शब्दों की सज्जा में परिवर्तन होता है। फटाफट इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होगा? प्रत्ययों के प्रयोग से नए शब्दों का याद रखना, नए शब्दों का निर्माण उपसर्गों से होता है, ठीक है, आ, आप यूं कह सकते हैं इसका राइट आंसर होगा शब्दों का नया रूप मिलता है। ये भी बढ़िया प्रश्नों में से एक प्रश्न है। मैं फिर बता दूं, देखिए तीन चार क्लास में कभी कभार कोई छोटी मोटी गलती रह जाती है जल्दबाजी में, अपन क्यों फास्ट करते हैं ना, रिवीजन फास्ट होता है, तो भी उसे इग्नोर करें। बाकी अभी REET है, ठीक है, पिछला मेरा एक महीना बहुत बेकार गया, इस कारण से मैं आपको बढ़िया क्लासेस नहीं दे पाया, लेकिन अभी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त। सेकंड ग्रेड एग्जाम दो दिसंबर के अंदर है और इस बार सेकंड ग्रेड एग्जाम में नब्बे व्याकरण के और नब्बे व्याकरण प्लस बीस शिक्षण विधियों के, यानी एक सौ दस क्वेश्चन का मैटर मेरा है, तो उसमें मुझे पूरा मौका मिलेगा आप लोगों के सिलेक्शन का, एक कर्णधार बनने का या एक छोटा सा माध्यम बनने का। आप लोग जुड़े रहें, बहुत बढ़िया। इसके साथ ही एक आपको न्यूज, लेकिन आपको ईमानदारी से अब कमेंट बॉक्स में बताना होगा, शिक्षण विधियों के सौ क्वेश्चंस की एक पी डी एफ लेकर आ रहा हूं, पी पी टी लेकर आ रहा हूं। सौ क्वेश्चंस हैं, सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं। मैं गारंटेड बोल रहा हूं, अगर वो सौ क्वेश्चन में से आप अगर नब्बे क्वेश्चन करते हो, नब्बे क्वेश्चन सही कर देते हो, तो यकीनन आपका यकीनन आपका सिलेक्शन सुनिश्चित। सौ में से नब्बे सही करने होंगे ईमानदारी से। तो शिक्षण विधियों के पी पी टी के लिए आप तैयार हैं या नहीं? अब तो आपको कमेंट बॉक्स में एक हजार प्लस पहुंचाना ही होगा, लाइक्स वगैरह पहुंचाना होगा, शेयर करना होगा। अगर इस वीडियो में आप लोगों ने वास्तव में दिखाया कि नहीं सर हम आपकी क्लास को सीरियसली पढ़ते हैं, तो यकीनन मैं सौ क्वेश्चन की मेहनत करूंगा। चाहे जैसे कल पेपर भी हमने रात को तीन बजे तक बनाया है, तीन बजे तक मतलब करेक्शन वगैरह करके तैयार किया है, तो आपके लिए एक मेहनत और करूंगा मैं REET से पहले पहले। देख लीजिए रामबाण सिद्ध होगी ये क्लास, ठीक है।
चलिए बावन, उम्मीद करता हूं आपका कमेंट जरूर आएगा, मुझे आप पे यकीन है। कृत प्रत्यय वे होते हैं जो क्रिया के बाद लगते हैं, जो क्रिया की मूल धातु के साथ लगते हैं, जो क्रिया के अतिरिक्त अन्य शब्दों के साथ लगते हैं, जो क्रिया शब्दों का विस्तार करते हैं। कृत प्रत्यय क्या होते हैं? क्रिया के बाद लगने वाले, क्रिया की मूल धातु के साथ लगते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा सी नहीं बी। क्या राइट आंसर होगा? बी होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट आप देखेंगे तद्धित प्रत्यय कौन से होते हैं। ये हमारी REET की आज की Testseries में यह प्रश्न समाहित किया गया है हमारे द्वारा। तद्धित प्रत्यय वे होते हैं जो क्रिया शब्दों का विस्तार करते हैं ना, जो क्रिया के अतिरिक्त अन्य शब्दों का निर्माण करते हैं, मे भी जो क्रिया के धातु रूपों को छोड़कर अन्य शब्दों के साथ लगते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? राइट आंसर जो शब्दों का हित निर्माण करते हैं, नहीं, सी ऑप्शन राइट होगा। इसका क्या होगा? वो धातु रूपों के साथ नहीं लगते हैं, है ना, धातुओं के साथ नहीं लगते हैं। बी और सी बहुत सिमिलर हैं। ये होते हैं कठिन प्रश्नों के निशानी, कठिन पेपर की निशानी ये होती है। जिसने पढ़ रखा है ना वो गलत नहीं करके आएगा, दो चार ऊपर नीचे हो सकता है लेकिन वो इतना डाउन नहीं जाएगा। सुनार उक्त शब्द में कौन सा स्त्रीवाची प्रत्यय लगेगा? बहुत बढ़िया। सुनार का स्त्रीलिंग क्या बनेगा? सुनारनी, सुनारी, सुनारन या सुनारिन? तो हम जानते हैं सुनारिन बनेगा। हाथी उक्त शब्द में कौन सा स्त्रीवाची प्रत्यय लगेगा? इन, इनी, आइन। तो हथीनी होता है या हथीन होता है या हाथी नहीं होता? तो हम जानते हैं हथीनी होगा। हाथी में नहीं जुड़ा हथीनी बनेगा। हाँ सही, इन्हीं नहीं जुड़े। ये तो भाई बढ़िया ऑप्शन, ये देखो ये कंफ्यूज कर रहा है, हाथी में इन्हीं जुड़ेगा या फिर नहीं जुड़ेगा। ये भाई मैं भी कंफ्यूज हूं। चलो अल्लाह सर आप कंफ्यूज हो, हो सकता है मैं कंफ्यूज नहीं हूं, लेकिन बहुत जबरदस्त प्रश्न लगा। मैं इसके सही तक पहुंच चुका हूं, इसके सही तक पहुंच चुका हूं। इनी या नी, इनी या नी, बताइए। बहुत बढ़िया प्रश्न है। ये होते हैं सिमिलर ऑप्शन, कई बार ऐसे दे देते हैं और कई बार हम सही प्रश्न के ऑप्शन तक पहुंचे हुए भी गलत धारणा दिमाग में बन जाती है। फिर हम जैसे आगमन विधि क्या कहती है, आगमन विधि का एक दोष पढ़ा होगा आपने। आगमन विधि का एक दोष ये होता है कि आगमन विधि जो होती है उसमें क्या होता है कि अगर हम गलत सिद्धांत का निर्माण कर लेते हैं तो फिर उससे छूटना बड़ा मुश्किल हो जाता है। कई बार हमारे गलत ऑप्शन जो है उसकी धारणा ऐसी बन जाती है कि हम सही ऑप्शन तक पहुंच नहीं पाते हैं। ठीक है, मुझे शिक्षण विधियों से याद आया कि मैंने कहा था मैं शिक्षण विधियों किताब निकालूंगा, नहीं निकाल, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। किताब मेरी पूर्ण रूप से अब तैयार है शिक्षण विधियों की, लेकिन मैंने सोचा देखो रुपए कमाना दूसरा उद्देश्य हो सकता है, प्रथम नहीं है। इस REET के एग्जाम से मैं अपना स्वयं का मूल्यांकन करूंगा इस पुस्तक से कि मेरी पुस्तक से REET में कितने क्वेश्चन आते हैं। अगर वास्तव में मेरी किताब बहुत बढ़िया तैयार की हुई है, नोट्स बढ़िया तैयार किए हुए हैं, तो सेकंड ग्रेड में रामबाण सिद्ध होगी, मैं जरूर निकालूंगा। इस बार मैं रुका हुआ इसलिए पहले मैं मेरा मूल्यांकन कर लूं, उसके बाद मैं निकालूंगा। तो ये प्रश्न फटाफट आंसर दीजिए आप, इन्हीं होगा या नहीं होगा। ठीक है सर, आप बताओ सही कौन सा होगा, इसका कमेंट बॉक्स में मैं टैग कर दूंगा। ठीक है, हाथी प्लस इनी क्या बन जाएगा? हथीनी, या हाथी प्लस नी क्या बन जाएगा? हथीनी। तो देखते हैं क्या कौन सा आंसर आता है, इसका ज्यादा कौन सा आता है। कुत्ता उक्त शब्द में कौन सा स्त्रीवाची प्रत्यय लगेगा? ये तो साहब कुत्ताइन कुतनी ऐसा नहीं होता, क्या होता है? कुतिया होता है। यशस्वी उक्त शब्द में कौन सा स्त्रीवाची प्रत्यय लगेगा? यशस्विन, यशस्वाइन, यशस्विका, यशस्विनी। तो क्या होगा? इनी होगा। हथी हथीनी जो इनी कर रहे हैं ना वो ज्यादातर सही कर रहे हैं। ठीक है, फिर आप कहोगे सर आपने बताया नहीं, आपको आता नहीं होगा। ठीक है, कई बार होता है स्टूडेंट, तुलसी इस संसार में भांति भांति के लोग, ये हो गया। चलिए, ठाकुर उक्त शब्द में कौन सा स्त्रीवाची प्रत्यय लगेगा? ठाकुरनी, ठाकुरिनी, ठाकुराइन, ठाकुराइन या ठाकुरानी? तो ठाकुराइन होगा। पुस्तक उक्त में कौन सा स्त्रीवाची प्रत्यय लगेगा? उनसठ ई आ नी इका, पुस्तकी, पुस्तका, पुस्तकिनी या पुस्तिका, पुस्तिका होगा। अब अंतिम प्रश्न आपके सामने आ रहा है और कहते हैं अंत भला तो सब भला। चलिए ये अंत, खरगोश उक्त शब्द में कौन सा स्त्रीवाची प्रत्यय लगेगा? खरगोशी, खरगोशिनी, खरगोशानी या आधा? तो इसका राइट आंसर होगा सी, मादा खरगोश। और इसी के साथ आपके जो कहते हैं कि आज चौथा टेस्ट भी कंप्लीट हुआ। मैं बहुत यूं कहता हूँ हर्षित हूँ कि मैं चार क्लास रेगुलर ला पाया, वरना इरेगुलरिटी मेरे में सबसे ज़्यादा हो रही है। मैं जानबूझ के नहीं करता, मुझे बहुत शौक है पढ़ाने का, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है टीम वर्क की दिक्कत आती है, कई बार पी पी टी समय पर तैयार नहीं हो पाती, तो इसका थोड़ा सा एक रहता है मेरे। बाकी मुझे आप लोगों के साथ चर्चा करने में, आपसे सीखने में बहुत आनंद आता है और आपको कुछ नया बताने का बताने में बहुत आनंद आता है। तो उम्मीद करता हूं आप सब लोग तैयार होंगे शिक्षण विधियों की पी पी टी के लिए। हो सकता है कल मैं एक क्लास दिन में और आपके लिए एक वीडियो तैयार करूंगा, और शिक्षण विधियों का सौ क्वेश्चन की पी पी टी के लिए मैंने आज बोल दिया है, तैयार हो जाएगी। मैं उसे चेक करके या तो कल शाम को या फिर परसों दूंगा। लेकिन आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा स्टेटस करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर एंड शुभ रात्रि।